सभी को नमस्कार। shaala sidhi का डाटा फिल करने के लिए हम सबसे पहले अपने क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे। इसमें हम सर्च करेंगे shaala sidhi लॉगिन। इसमें सबसे पहले हमें आ जाएगा welcome to shaala sidhi login. इस, इसको हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हमारे मोबाइल पे इस किस्म का इंटरफेस आ जाएगा, जहाँ पे हमें लॉगिन करने का कोई भी ऑप्शन सामने नहीं दिख रहा है। इसके लिए हम जो तीन डॉट हैं राइट साइड में, इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ से हम अपने मोबाइल को कर लेंगे डेस्कटॉप मोड में। डेस्कटॉप में मोड में करने के बाद हमें इस किस्म का इंटरफेस आ जाएगा। अब हमें ये पता करना है कि हमारा स्कूल जो है वो ऑलरेडी रजिस्टर हुआ है या नहीं। इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम अपना स्कूल के जो है you dice code जो है वो यूज़र नेम की जगह पे डालेंगे। यूज़र नेम डालने के बाद हम नीचे लास्ट में आएंगे, सबमिट से नीचे न्यू यूज़र, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे। जैसे ही हम यहाँ पे क्लिक करेंगे हमारे पास कुछ इस किस्म का डैशबोर्ड पे आ जाएगा। इस, इसको हम फिल करेंगे। जैसे ही हम न्यू यूज़र डिटेल्स फिल करके ओटीपी जनरेट करने का जो लास्ट में ऑप्शन है इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ हमें ऊपर आ चुका है यूज़र ऑलरेडी एग्जिस्ट। इसका मतलब हम पहले से ही रजिस्टर्ड हैं। अगर आप रजिस्टर्ड नहीं हैं तो आपको एक ओटीपी आएगा जिसके माध्यम से आप रजिस्टर हो सकते हैं। रजिस्टर होने के बाद आपने लॉगिन करना है। जैसे ही हम लॉगिन करेंगे उसके बाद हमें कुछ इस किस्म का इंटरफेस नज़र आएगा। जो अभी हमारा काम है वो स्टार्ट होता है राइट साइड में इवैल्यूएशन स्टार्ट। यहाँ पे पहला ऑप्शन है लर्नर्स, इस पे हम क्लिक करेंगे। लर्नर्स, इस पे हम क्लिक करेंगे तो हमारे पास कुछ इस किस्म का इंटरफेस सामने आ जाएगा। उसके बाद हमने 2022-23 का जो डाटा है इस डेमोग्राफिक प्रोफाइल में इन्होंने मांगा है, इसको भरना है। दूसरा जो इसके साथ सेक्शन है क्लास वाइज एनुअल अटेंडेंस, इसकी हमने जो है वो परसेंटेज भरनी है बॉयज़ और गर्ल्स की। टोटल जो है वो खुद ब खुद आ जाएगा। जो प्रीवियस ईयर एकेडमिक ईयर की जो हमने अटेंडेंस भरनी है उसमें परसेंटेज निकालने के लिए इन्होंने हमें नीचे फार्मूला भी दिया है और इसकी एग्जाम्पल भी दी है। हम इस हिसाब से परसेंटेज निकाल सकते हैं। हमें बॉयज़ और गर्ल्स की अलग अलग क्लास वाइज अटेंडेंस निकाल के यहाँ पे फिलअप करनी है। जैसे हम बॉयज़ की अटेंडेंस यहाँ पे डालते हैं, उसके बाद गर्ल्स की अटेंडेंस डालते हैं, तो जो उसकी एवरेज निकलेगी वो ऑटोमेटिकली हमें टोटल में आ जाएगी। इसी तरीके से हमने सभी क्लासेस की अटेंडेंस भरनी है बॉयज़ और गर्ल्स की, और टोटल खुद ब खुद आगे आ जाएगा। सभी क्लासेस की अटेंडेंस भरने के बाद हम इसको सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद हम नेक्स्ट पे चलेंगे। तो नेक्स्ट पे हमारे पास कुछ इस किस्म का इंटरफेस आएगा, जहां हमें जो प्रीवियस ईयर है 2022-23 उसका रिज़ल्ट फिल करना है। परसेंटेज के हिसाब से हमें ये फिल अप करना पड़ेगा। तैंतीस परसेंट से नीचे कितने हैं, तैंतीस से चालीस कितने हैं, इकतालीस से पचास कितने हैं, क्लास वाइज। उसके बाद हमें सबमिट करना है। जब तक हम सबमिट नहीं करेंगे तब तक डाटा जो है वो सेव नहीं होगा। डाटा सेव होने के बाद हमने नेक्स्ट करना है। नेक्स्ट में इसमें आपको आएगा performance in key subject annual, this data is not applicable, ये कुछ स्कूलों के लिए एप्लीकेबल नहीं होगा। उसके बाद हम चलेंगे टीचर्स में। राइट साइड में लर्नर्स के बाद अब नंबर आएगा दूसरे नंबर पे टीचर्स। जैसे ही हम टीचर्स पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे number of teachers in each category ये हम फिल करेंगे। मेल और फीमेल अलग अलग हम करेंगे यहाँ पे भी, और टोटल जो है वो खुद ब खुद आ जाएगा। ट्रेंड कितने हैं, अनट्रेंड कितने हैं, जहाँ एप्लीकेबल नहीं है वहाँ पे हम जीरो लगाएंगे। फिल अप करने के बाद हम सबमिट करेंगे। सबमिट करने के बाद हम चलेंगे नेक्स्ट पे। नेक्स्ट पे जब हम चलेंगे टीचर्स अटेंडेंस, अब यहाँ पे जो टीचर्स अटेंडेंस जो प्रीवियस ईयर की 2021-22 की मांगी गई है इन्होंने, इसमें आपने नंबर ऑफ टीचर्स लिखना है, ना कि अटेंडेंस लिखनी है कि कितने टीचर्स जो हैं वो लॉन्ग लीव पे रहे मोर देन वन मंथ या short up to one week जो छुट्टी पे रहे हैं, उनकी डिटेल हमने यहाँ पे भरनी है। और भरने के बाद हमने फिर यहाँ पे फिर सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद हम चलेंगे नेक्स्ट पे। जैसे ही हम अगले सेक्शन में चलेंगे, यहाँ पे हमें अलग-अलग डोमेन मिलेंगे, चार और तीन सात डोमेन है यहाँ पे। यहाँ हमने हर एक डोमेन को थारोली फिल करना है।
इसमें हम सबसे पहले ले लेते हैं डोमेन जो फर्स्ट है, इनेबलिंग रिसोर्सेज ऑफ स्कूल। इसमें हम सबसे पहले क्लिक करेंगे डोमेन वन पे, इस जगह हम क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे, हमें कुछ इस किस्म का इंटरफेस देखने को मिलेगा, जहां इवैल्यूएशन करनी है हमने अप टू लेवल थ्री। अब लेवल वन, लेवल टू और लेवल थ्री इसमें इस हिसाब से दिया है कि जो टॉप में है वो लेवल थ्री में आएगा और जो लोएस्ट है लेवल वन है। आपकी परफॉर्मेंस अगर लो लेवल पे है तो लेवल वन में आएगी, टॉप पे है तो लेवल थ्री में आएगी। इसके लिए हम रिस्पांस मैट्रिक्स पे क्लिक करके कोर स्टैंडर्ड में जाके इसको चेक कर सकते हैं कि हमारा जो स्कूल का जो लेवल है किस चीज़ में किस लेवल पे है। रिस्पांस मैट्रिक्स को अच्छे से देखने के बाद हम लेवल्स जो हैं वो इनको टिक करेंगे। इसमें अवेलेबिलिटी एंड एडिक्वेंसी है और दूसरा है लेवल क्वालिटी एंड यूजेबिलिटी। उसके बाद इसमें तीसरा कॉलम है prioritise the area of improvement, कि इस एरिया में कितनी इम्प्रूवमेंट की ज़रूरत है, लो लेवल पे है, हाई लेवल पे है, मीडियम लेवल पे है। इन सब को हम टिक करेंगे, इसके बिना आगे ये सबमिट नहीं होगा। ये सारे भरने के बाद हम इसको सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद हम चलेंगे नेक्स्ट डोमेन में। नेक्स्ट डोमेन में भी हम डोमेन टू में टीचिंग लर्निंग एंड असेसमेंट, इसमें रिस्पांस मैट्रिक्स में जाके हम कोर स्टैंडर्ड कोर स्टैंडर्ड पे क्लिक करेंगे, जहां हम देख सकते हैं कि हम किस लेवल में फॉल करते हैं। इसको हम अच्छे से थारली स्टडी करके सभी किस लेवल में हम फॉल करते हैं तो उस हिसाब से हम इस इन सभी डोमेन्स को भरने के बाद जब हम नेक्स्ट चलेंगे तो उसमें एक्शन इन इम्प्रूवमेंट प्लान, इसमें सबसे ऊपर हमने मिशन स्टेटमेंट लिखना है अपना एक 20 से 50 वर्ड्स का इधर टॉप पे।
उसके बाद हर एक डोमेन जो है उसके बारे में आपने एरिया ऑफ इम्प्रूवमेंट क्या है आपका उस डोमेन में, प्रपोज्ड एक्शन क्या है और सपोर्ट नीड, ये हमने मिनिमम मैक्सिमम जो है वो फिफ्टीन वर्ड्स का एक एक इसमें कमेंट लिखना है हर डोमेन के लिए। इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए हम वापस यहाँ से डोमेन में आएंगे, स्कूल इवेल्युएशन कंपोजिट मैट्रिक्स जो है यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, जो हमने डोमेन इसके भर दिए हैं। सबसे पहले हम पहला डोमेन चेक करेंगे। तो जो पहला डोमेन है इस पे जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो ये जो हमने डाटा फिल किया है ये आपके सामने आ जाएगा। इसमें अब आपने इवेल्युएट करना है कि हमें हमें किस फील्ड में कौन सा कमेंट लिखना है, क्या लिखना है। इसकी रिसर्च करने के बाद हम एक्शन फॉर इम्प्रूवमेंट प्लान में आएंगे और यहाँ पे हर एक डोमेन के लिए एरिया ऑफ इम्प्रूवमेंट लिखेंगे और उसके साथ प्रपोज्ड एक्शन क्या है, एक्शन प्लान क्या है हमारा और सपोर्ट नीड। इसके लिए हम मिनिमम या मैक्सिमम आप लिख सकते हैं फिफ्टीन वर्ड्स तक कमेंट। ये हर डोमेन के लिए आपने तीन तीन कमेंट्स यहाँ पे लिखने हैं। आठ डोमेन के लिए अलग अलग कमेंट्स आपने लिखने हैं कि कमेंट्स लिखने के बाद हम यहाँ पे कर देंगे इसको सबमिट। जैसे ही हम सबमिट करेंगे तो इस इस ये फाइनल सबमिशन है, इसके साथ ही हमारा ये पूरा डाटा जो है वो सेव हो जाएगा और जो हमारा एवेल्यूएशन का काम है वो यहाँ पे ख़त्म हो जाता है।